नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल सत्ताईस अक्टूबर यानी कि शुक्रवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। आज फिर से दोस्तों मार्केट गैप डाउन खुली और सीधा नीचे आ गई। इसी वजह से दोस्तों आज हमने ओवर ट्रेड नहीं किया क्योंकि हमारे प्लान के अनुसार मार्केट नहीं चली। हमने दोस्तों प्लानिंग क्या की थी, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है तो यहाँ पे जब रिटेस्ट होगा तब हम प्लान करेंगे, या फिर अपसाइड कोई स्विंग बनेगा तब प्लान करेंगे। गैप डाउन में हमने प्लानिंग की थी, गैप डाउन ओपन होने के बाद अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनी और फिर ब्रेकडाउन होने के बाद उसका जब रिटेस्ट होगा तब हम प्लान करेंगे। और इसी वजह से दोस्तों मार्केट सीधा खड़ा खड़ा गिर गई, तो हमने प्लान नहीं किया भाई। सीधी सी बात है, अगर आपके समझ से बाहर मार्केट है तो मत कीजिए काम, मार्केट डेली खुलेगी। बहुत सारे लोगों को दोस्तों ये पछतावा होगा कि यार मार्केट इतना गिर गई, हमने इसका फायदा नहीं उठाया, क्या रिटेस्ट की क्या जरूरत थी सर। अरे भाई जरूरत थी, पहले भी हम बहुत बार अच्छा प्रॉफिट, अच्छा बहुत सारे नॉलेज हम सीखे हैं। रिटेस्ट के बिना दोस्तों कंफर्मेशन अच्छे से नहीं मिलती है। आज गिर गई है, अदरवाइज आपको बहुत से टाइम ऐसे मिलेंगे कि बिना रिटेस्ट अगर आप एंट्री करोगे तो आप ट्रैप हो जाओगे। ज्यादातर बार ऐसा ही होता है। तो मार्केट में मूव जाने के बाद पछतावा मत कीजिए, ऐसा कभी-कभी हो जाता है। हमारे प्लान के अनुसार मार्केट नहीं चली तो हमने ओवर ट्रेड नहीं किया, क्योंकि मार्केट दोस्तों डेली खुलेगी, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि आज के बाद कभी मार्केट खुलेगी नहीं। इसी वजह से दोस्तों हमने ओवर ट्रेड नहीं किया। हमने आज निफ्टी में ट्राई किया था, जब सपोर्ट पे निफ्टी आई थी तो मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए आपको निफ्टी का कॉल साइड का एक स्टडी भी दिया था, जिसमें हम एक बार तो वो दस पॉइंट ऊपर गई, लेकिन फिर वो जब वो दस पंद्रह पॉइंट नीचे आई तो हम उसमें से निकल गए क्योंकि स्ट्रेंथ नहीं दिख रही थी। उसके बाद हमने काम ही नहीं किया भाई, क्यों करें। हालांकि मैंने ऑप्शन सेलिंग की थी दोस्तों, मैं अभी हाथ साफ कर रहा हूँ ऑप्शन सेलिंग पे। जो ये लास्ट का साइडवेज मोमेंटम था इसको मैंने कैप्चर किया, बाईस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट था। आपको भी सिखाऊंगा, चिंता मत कीजिए, एक बार मेरा सा मेरा थोड़ा सा हाथ साफ होने दीजिए ऑप्शन सेलिंग में, चिंता मत कीजिए, आपको भी सिखाऊंगा कैसे अपॉर्चुनिटी देखी जाती है, आ, कैसे क्या कुछ होता है, सारी चीज़ें मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। हेजिंग मैंने आज की थी, दिखाऊंगा आपको, सब कुछ दिखाऊंगा। पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि कल मार्केट कहाँ पे मोमेंटम कर सकते हैं। देखिए लगातार कई दिन से गिर रही है, तो कल कहाँ पे मोमेंटम प्लान करें दोस्तों। देखिए बैंक निफ्टी की क्लोजिंग आई है बयालीस हज़ार दो सौ अस्सी पे। एक चीज याद रखिएगा, कल हमने एक चीज और प्लान की थी कि मार्केट रिकवरी कर सकती है सपोर्ट से, ठीक है, लेकिन नहीं की। कितना की जरूर, लेकिन इतना नहीं किया भाई जितना हम प्लान किए थे। मैं तो दिन का हाई इतना रिकवरी करेगी कि दिन का हाई यानी कि एक डोजी इस टाइप की कैंडल मैंने प्लान की थी, लेकिन नहीं बनी भाई, स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल बनी। हो जाता है कई बार हमारे अनुसार मार्केट नहीं चलती और जब कुछ भी समझ में ना आए तब मैंने दोस्तों ओवर ट्रेड नहीं किया। अगर आपको ये मेरा फैसला अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और मेरे साथ किस किस ने ओवर ट्रेड ना करके अपना लॉस होने से बचाया वो भी बताइएगा, ताकि मैं भी देखूं भाई कितने लोग सीख रहे हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए एक जोन बनाया है बैंक निफ्टी ने, मार्किंग हमारी सेम रहेगी। ये हमारा सेलिंग एरिया है क्योंकि यहाँ से गैप डाउन ओपन हुई है, ब्रेक डाउन हुआ तो ये सेलिंग एरिया है, सीधी सी बात है। और नीचे सपोर्ट जो है बैंक निफ्टी में वो सीधा 41,700 के आसपास है, सीधी सी बात है। बीच में मार्केट है तो मार्किंग में कोई अंतर नहीं आएगा। हाँ, जहां पे बैंक निफ्टी ने एक रेंज बनाई है, अगर आप देखोगे तो एक ट्रायंगल पैटर्न बनाया है, या फिर आप इस, इस तरीके से भी इस रेंज को काउंट कर सकते हो, मार्क कर सकते हो। अगर दोस्तों बैंक निफ्टी इसके बीच में कहीं खुलती है, इस रेंज के बीच में अगर खुलती है और ये जो रेंज है इसको ब्रेक करती है, यानी कि 42,400 के ऊपर निकले, इस तरीके का रिटेस्ट करे, चाहे वो 5 मिनट के टाइम फ्रेम में करे, कोई भी स्विंग अगर हमको दिखता है तो हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डालेंगे, one is to two, one is to three हमारा टारगेट होगा, रिकवरी आ सकती है, हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। और एक चीज़ याद रखिएगा, कल हमने दोस्तों एक प्राइस पैटर्न मैंने आपको सिखाया था, एक मिनट में थोड़ा सा छोटा चार्ट कर देता हूं तो आप, ताकि आपको दिखे। देखिए ये प्राइस पैटर्न मैंने आपको सिखाया था, यहाँ पे क्लोज थी कल बैंक निफ्टी, तो मैंने, हमने बोला था कि या तो यहाँ से डब्ल्यू पैटर्न बना के निकल जाएगी या फिर इसको कंटिन्यू करेगी। लेकिन ये कब था, ये फ्लैट ओपन होने के बाद था। अब गैप डाउन ओपन होने पे तो ये पैटर्न नहीं भाई हमारे समझ से बाहर हो गया, तो हम क्यों भाई बिना बात के अपने हाथ जलाएं। अब ऐसा ही पैटर्न दोस्तों आपको आज दिख रहा है। अब ऐसा हो रोज तो नहीं होगा दोस्तों कि भाई मार्केट खुली और सीधा चली गई, रिटेस्ट हुआ ही नहीं, कल और हो जाएगा, परसों और हो जाएगा, लेकिन डेली नहीं होगा। अब साल में, महीने में एक या दो बार ही ऐसा होता है, वो भी बहुत कम बार, ठीक है। तो पैटर्न आज फिर से ऐसा बन रहा है। ये, ये देखिए बैंक निफ्टी ने रिकवरी किया है इस साइड पे, अगर इसको कंटिन्यू नीचे जाना है तो ये इस तरीके से प्राइस एक्शन बनाएगी। अब आपको क्लियर एक स्विंग दिख रहा है। अब स्विंग कहाँ पे दिख रहा है, ये आज का जो लो है। तो अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है और इस लो को ब्रेक कर देती है, यानी कि 42,100 के लेवल को अगर ब्रेक डाउन करती है तो 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के एक डीप और लगा सकती है मार्केट। वन इस टू टू या वन इस टू थ्री टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लान कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा ये जो स्विंग है ये वाला, इसका ब्रेकडाउन जरूर होने दीजिएगा इस तरीके से। डबल कंफर्मेशन, ऐसी खराब मार्केट है भाई, जब तक डबल कंफर्मेशन ना मिले हाथ मत जलाइएगा। कुछ नहीं रखा है भाई, अपनी कैपिटल को सेव रखा। मैं कोई, मेरे को किसी से कोई बैर द्वेष नहीं है कि मैं आपको इतना समझाऊंगा, समझिए बात को। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ कि ये लो वो लो, नहीं भाई, जब मार्केट आपके फेवर में ना हो, समझ में ना हो, काम मत कीजिए, सीधी सी बात है। तो जब तक हमको स्विंग नहीं दिखेगा, जब तक हमको रिटेस्ट नहीं दिखेगा, चाहे पुट साइड हो चाहे कॉल साइड हो, कॉल साइड थोड़ा सा खासकर क्योंकि मार्केट गिर रही है ना, इस वजह से डबल कंफर्मेशन कॉल साइड थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए। तो जब तक हमको इस तरीके का स्विंग नहीं दिखेगा तब तक हम पुट साइड प्लान नहीं करेंगे, और इस स्विंग के नीचे जब तक नहीं निकलेगी तब तक तो करेंगे ही भी नहीं। अब रिस्क क्या है दोस्तों, इस स्विंग के नीचे 42,000 का लेवल है, जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है, सपोर्ट नहीं है यहाँ पे, बस एक साइकोलॉजिकल लेवल है। तो एक पैटर्न कैसे बन सकता है, मान लीजिए फ्लैट ओपन हुई, थोड़ा सा नीचे आई, कहीं ना कहीं ये जो स्विंग है यहाँ पे एक डबल बॉटम, जैसे यहाँ पे हमने कल डिस्कस किया था कि डबल बॉटम बन सकता है, कल अगर ऐसा होता है इस तरीके का यहाँ पे आई, फिर अगर ऊपर निकली तो आप देखिए यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न बन जाएगा लोअर टाइम फ्रेम में। तो हम क्या करेंगे, जब फ्लैट ओपन होकर नीचे आएगी बयालीस हज़ार सौ के आसपास, यहाँ से अगर ऊपर जाना शुरू करेगी तो हम एकदम से कॉल साइड नहीं जाएंगे, हम वापस जब ये ये वाला स्विंग यानी कि बयालीस हज़ार तीन सौ का लेवल है, फिर हम तीन सौ के ऊपर या तीन सौ पचास के ऊपर निकल जाएगी तब हम कॉल साइड प्लान करेंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, मार्केट फ्लैट खुली, सेलर थोड़े से एक्टिव हुए, लेकिन यहाँ पे अगर बायर एक्टिव होंगे तो ये मार्केट को ऊपर खींच के ले जाएंगे और यहाँ पे जिन लोगों का स्टॉप लॉस होगा फिर वो उसको काट के पोजीशन और वो भी बायर बन जाते हैं और एक अच्छा मोमेंटम फिर हमको देखने को मिल सकता है। तो ये सिनेरियो भी कल बन सकता है, फ्लैट ओपन हो, थोड़ा सा नीचे आए, बिल्कुल इसकी सीध में आके इस तरीके का अगर कोई प्राइस एक्शन बनता है तो भी हम पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड प्लान कर सकते हैं वन इस टू टारगेट के लिए। ठीक है, गैप अप गैप डाउन में दोस्तों क्या करेंगे, अब देखिए ध्यान से सुनिएगा, बयालीस हजार का लेवल गैप डाउन अगर ओपन होती है तो फिर ये इंपॉर्टेंट लेवल है। मतलब क्या है, सीधा अगर बयालीस हजार सौ से बयालीस हजार के बीच में गैप डाउन ओपन हुई, यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल अगर बनाती इस तरीके की, और फिर दिन का लो भी ब्रेक हो रहा है प्लस बयालीस हजार का लेवल भी ब्रेक डाउन हो रहा है, फिर हम रिटेस्ट का इंतजार करेंगे। अगर ऐसा स्विंग बनता है तो नोटिस वाली स्ट्रेटजी भी है, जिसने वीडियो नहीं देखा आई बटन में लिंक डाल दूंगा, बड़ी अच्छी स्ट्रेटजी है, पिछले कई दिनों से बहुत अच्छा भी प्रॉफिट भी दे रहे होगे जो लोग फॉलो करते हैं, तो मैं भी बहुत बार करता हूं। तो अगर ऐसा स्विंग बनता है गैप डाउन ओपन होने के बाद, जैसे कि आज देखिए आपने मार्क कैंडल की, नेगेटिव कैंडल नहीं थी, प्योर ही बियरिश कैंडल थी। नेगेटिव कैंडल का मतलब दोस्तों इस तरीके से होता है इन्वर्टेड डोजी टाइप। तो अगर इसका ब्रेकडाउन होने के बाद दोस्तों अगर ये इस तरीके से रिटेस्ट करती ना तो हम इसमें फिर चले जाते, फिर हम पुट साइड थोड़ा सा सेफली सोच लेते कि हाँ भाई गिरावट आ सकती है। अदरवाइज दोस्तों इतनी गिरावट में बंदा यही सोचता है यार और कितनी गिरेगी और कितनी गिरेगी और कितनी गिरेगी, इसी असमंजस में हम बैठे रहते हैं। और ये जरूरी भी है, कम से कम लॉस तो नहीं करते ना, सीधी सी बात है। दस पंद्रह पॉइंट दिए हम अच्छे अच्छे पॉइंट निकालते भी हैं तो मार्केट का हिस्सा है। तो बात को समझिएगा, नेगेटिव कैंडल बने, छोटी कैंडल बने और बयालीस हजार के नीचे निकल के स्विंग बना दे, तभी हम प्लान करेंगे दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के। सपोर्ट दोस्तों इकतालीस हजार सात सौ के आसपास है, तो यहाँ तक हम पुट साइड प्लान कर सकते हैं। सेम दोस्तों गैप अप में, अब देखिए मूविंग एवरेज अभी तक बहुत दिनों से मूविंग एवरेज टेस्ट नहीं हुए पचास दिन का, तो ये तो खैर ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे चला जाएगा अगर मार्केट गैप ओपन होगी तो। लेकिन अगर बयालीस हजार पाँच सौ के आसपास गैप ओपन होती है, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, थोड़ा सा नीचे आए, इस गैप को भरे, अगर फिर से दिन का हाई यानी कि बयालीस हजार पाँच सौ के लेवल को ब्रेक कर रही है अपसाइड, तो हम क्या करेंगे बयालीस हजार आठ सौ, बयालीस हजार सात सौ पचास इस टारगेट के लिए दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। ये दोस्तों बैंक निफ्टी के कितने सारे, मतलब जिस तरीके से मार्केट खुल सकती है वो हमने सारे के सारे पॉइंट डिस्कस कर दिए हैं। नो डाउट दोस्तों एक दिन के टाइम फ्रेम में भी मार्केट ओवरसोल्ड हो चुकी है, छोटे टाइम फ्रेम में भी ओवरसोल्ड हो चुकी है, तो हाई चांस है मार्केट आज नहीं तो कल आने वाले कुछ दिनों में मेरे ख्याल से दिवाली से पहले अच्छी खासी रिकवरी भी दिखा सकती है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे मार्केट है। बाकी भाई मार्केट में गलत भी हो सकते हैं, जैसे कि कल हमने प्रिडिक्ट किया था कि रिकवरी अच्छी आएगी लेकिन नहीं आई। अब निफ्टी का देखिए, मैं अगर आपको स्टडी दिखाऊं, इस कैंडल पे ये यहाँ पे सपोर्ट था दोस्तों, इस कैंडल पे कहीं ना कहीं हमने प्लान किया था जिसमें हम जल्दी निकल गए थे, क्योंकि भाई बिना बात के रिस्क लेने का क्या फायदा। दोस्तों सुबह का व्यू पढ़िए एक बार आप। दोस्तों मार्केट आज गैप डाउन ओपन हो रही है, अभी तक का डेटा भी नेगेटिव बना हुआ है, खुलकर हल्का सा बहुत सारे लोग तो व्यू पढ़ने आते हैं भाई, अगर खुलकर हल्का सा ऊपर आकर अगर फिर से दिन का लो ब्रेक करते तो नीचे सपोर्ट तक फिर से गिर सकते, लेकिन आज दिन में रिकवरी दिखाने के भी चांसेस जो, जो कि हमने कल भी डिस्कस किया था, लेकिन उसके लिए बुलिश कैंडल बनने का हम इंतजार कर रहे थे जो कि बना नहीं, तो हमने प्लान नहीं किया। ये सुबह का व्यू है, बाइंग सेलिंग एरिया है, और ये हमारी दोस्तों स्टडी थी जो कि एक बार तो इसने शायद साठ पैंसठ का हाई भी लगाया, लेकिन भाई ये कोई कॉल टिप्स नहीं है, पेपर ट्रेड करने के लिए देता हूँ। जिसने व्यू भी मैच किया होगा बिल्कुल मेरे साथ दस पंद्रह पॉइंट उसने गवाए होंगे, मेरे भी गए हैं। हालांकि मैंने ट्रेल कर लिया था स्टॉप लॉस, क्योंकि जब ये दस पॉइंट ऊपर गई थी तो ज़्यादा नहीं गए, मतलब ये तो चलता रहता है मार्केट में। फिर दोस्तों हमने काम नहीं किया, आज मैंने ऑप्शन सेलिंग किया दोस्तों। हाँ मैं ये चीज़ें आपको बताता रहता हूँ ताकि जो नए लोग हैं या फिर जो ऑप्शन बाइंग के पीछे पागल है ना भाई, उनको भी मैं समझाएं मत कीजिए यार, पहले आप कैश में थोड़ा सा हाथ आजमाइए, पहले सीखिए, उसके बाद कीजिए काम, अदरवाइज नहीं छोड़ेंगे भाई ये ऑपरेटर आपको। ये दोस्तों अगर मैं ये मैंने एक पोल भी करवाया था कि भाई किसको कितने परसेंट टोटल पोर्टफोलियो में लॉस दिख रहा है, दुख की बात ये है भाई फिफ्टी परसेंट, यानी कि आधे से ज़्यादा लोगों को पंद्रह परसेंट पोर्टफोलियो तो मतलब ऊपर साफ है भाई। मेरी भी दस ग्यारह परसेंट साफ है, लेकिन वो कवर कर जाएगी, अच्छी क्वालिटी के स्टॉक है मेरे, अच्छी बात है। ये हमने दोस्तों आज ऑप्शन सेलिंग की है, कब किया मैंने आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये जब रेंज बाउंड हुई ना, मार्केट सपोर्ट के आसपास आने के बाद रिकवरी अच्छे से दिखा नहीं रही थी, नीचे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था एक दिन के टाइम फ्रेम में, जैसा कि मैंने आपको बताया था, तो फिर मैंने सेल कर दिया, हेजिंग कर दी, कॉल भी पुट भी दोनों साइड प्रीमियम खाया भाई <laughs> मैंने। हालांकि मैं कभी डालता नहीं हूँ क्योंकि मेरे को कोई पेड ग्रुप वगैरह कुछ मेरा है नहीं कि मैं ज्वाइन करवाऊंगा ये प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट दिखा के, मैं इस चीज़ों में बिलीव नहीं रखता हूँ। मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इधर यूट्यूब पर वीडियो बनाता हूँ, ये चैनल भी सौ परसेंट फ्री है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा सेबी रजिस्टर्ड वाले चैनल का भी और इसका भी, या फिर मैं कमेंट में पिन कर दूंगा ओरिजिनल चैनल का, क्योंकि दोस्तों अगर आप सर्च करोगे तो इस लोगों से इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे दुगने तिगने दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज नहीं मिलेंगे क्योंकि उनके बोट सब्सक्राइबर हैं चालीस चालीस हज़ार। तो प्लीज़ भाई, ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मैं इन्वेस्टमेंट प्लान है मेरा कोई, ना ही मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ, ना मैं इंस्टाग्राम पे किसी को मैसेज करता हूँ। कुछ कुछ लोग मेरे नाम से फ्रॉड आईडी बना के फोटो लगा के लोगों से पैसे मांगते हैं, प्लीज़ भाई मेरे नाम से कॉल टिप्स के लिए किसी को पैसे ना दें, रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के। चलिए निफ्टी का देखते हैं। निफ्टी का दोस्तों जो सपोर्ट है वो थोड़ा सा नीचे खिसका देते हैं, ये वाला जो आज का लो है, क्योंकि टाइम स्पेंड किया है तो क्लोजिंग आई है निफ्टी के अठारह हज़ार आठ सौ सत्तावन पे, वहीं राउंड लेवल वाला सेटअप हम उपयोग करेंगे जैसा कि हमेशा करते आए हैं।
ये जो रेंज है आप इसको मार्क कर लीजिए, जो कि है 18,900 से लेके 18,850 के बीच में। अगर इसके बीच में निफ्टी खुलती है, खुलने के बाद 900 के ऊपर निकले, इस तरीके से रिटेस्ट करे, फिर अगर अपसाइड जा रही है, स्विंग बना रही, चाहे वो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में बने, तो फिर हम 10-15 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के तकरीबन 100 पॉइंट के टारगेट के लिए मैं कॉल साइड प्लान करूंगा। और अगर दोस्तों फ्लैट ओपन हुई, थोड़ा सा समय बिताया या फिर थोड़ा बहुत ऊपर गई नीचे गई और ये आज का जो लो है ये अगर ब्रेकडाउन करती है तो फिर हमको पहला टारगेट 18,800 का और अगला सपोर्ट जो दिख रहा है strong support, strong buying area, वो 18,722 का, ये भी हमको टारगेट मिल सकते हैं। पंद्रह बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के हम प्लान कर सकते हैं पुट साइड। आज का जो लो है ये ब्रेकडाउन होने के बाद मैं इसको एक बार मार्क कर देता हूं क्योंकि ये दोस्तों बाइंग एरिया है, इसको मैं ग्रीन कर देता हूं, आप भी अपने चार्ट में मार्क कर सकते हो, एक दिन के टाइम फ्रेम का बाइंग एरिया, ठीक है। चलिए ये है 18,750 के 720 के बीच में, तो यहां से हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं। मान लीजिए सीधा निफ्टी गैप डाउन ओपन हुई 800 के आसपास, तो हम छेड़ेंगे नहीं भाई, ठीक है। हाँ, अगर छोटी कैंडल बन जाती है, बिल्कुल छोटी सी 15 मिनट की, फिर अगर उसका लो ब्रेक हो रहा है, स्विंग बन रहा है, तो यहाँ तक के टारगेट के लिए दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के पुट साइड प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर इस जोन में आके कोई भी अगर बुलिश कैंडल बना दी या फिर यहाँ पे आके इस तरीके का कोई प्राइस एक्शन या डब्ल्यू पैटर्न बना दिया, वो बारह बजे बारह बज जाएंगे भाई जब तक ये पैटर्न बनेगा, क्योंकि एकदम से तो नहीं बनेगा, कई कैंडल्स में बनेगा। तो अगर ऐसा पैटर्न बनता है या फिर यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बन के उसका हाई ब्रेक होता है, स्विंग बनता है, तो यहाँ से हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं 18,720 के आसपास से दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के वापस से 18,840 के टारगेट के लिए हम कॉल साइड रिकवरी प्लान कर सकते हैं। बात आती है दोस्तों गैप अप की। गैप अप में भी क्या करेंगे, मान लीजिए बड़ा गैप अप ओपन होती है 920 के ऊपर, तो हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे, नीचे आए कहीं ना कहीं जो ये आज का जो साइडवेज रेंज है इसका सपोर्ट अगर लेके फिर से दिन का हाई ब्रेक करेगी तो मिनिमम हमारा टारगेट 19,000 का होगा, 19,030 40 का, यानी कि 50 दिन के मूविंग एवरेज तक का होगा। दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा दोस्तों, कल हो रही है नई एक्सपायरी शुरू, तो प्रीमियम थोड़े से कम बढ़ेंगे और हो सकता है कई दिन से मोमेंटम आ रहा है मार्केट को, आज तो लास्ट में 2-3 घंटे साइडवेज रखा है, कल हो सकता है शुरू में भी साइडवेज रख दे या फिर रिकवरी आ सकती है। मैं थोड़ा सा नेगेटिव साइड से पॉजिटिव हो गया हूं दोस्तों, सच बता रहा हूं। कल भी बोल रहा था मैं, आज नहीं आई इतनी रिकवरी जितनी सोची थी, लेकिन मार्केट बहुत दिनों से लगातार स्ट्रेच हो चुकी है, काफ़ी गिर चुकी है और सपोर्ट पे आ चुकी है, तो एक दो बुलिश कैंडल मैं सोच रहा हूं कि यहाँ पे बन सकती हैं। ऑप्शन चेन में दोस्तों आज कुछ मिलेगा नहीं निफ्टी का, क्योंकि नई ओपन नए ओपन इंटरेस्ट शुरू होंगे, लेकिन 19,000 पे हमको रेजिस्टेंस दिख रहा है। नीचे अगर सपोर्ट की बात करूँ तो 800 पे दिख रहा है, तो 900 के ऊपर अगर निकलती है तो 19,000 तक के हमको कॉल साइड टारगेट मिल सकते हैं, 800 के नीचे निकलती है तो 700 तक के हमको पुट साइड भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। राउंड लेवल पे हम काम करेंगे। हालांकि ऑप्शन चैन नई एक्सपायरी शुरू हो रही है तो 10 बजे के बाद देखेंगे किस साइड पोजीशन बन रही है। कोशिश करूंगा अगर कुछ नया दिखेगा और जरूरी दिखेगा तो आपको TELEGRAM पे अपडेट देने की। सेम बैंक निफ्टी बयालीस हज़ार पाँच सौ जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है, राउंड लेवल है, इसके ऊपर सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है। तो अगर गैप ओपन होती है चार सौ के आसपास, चार सौ से ऊपर और बयालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर निकल के स्विंग बनाती है तो फिर हमको एक मोमेंटम दो सौ तीन सौ पॉइंट का अपसाइड देखने को मिल सकता है। नीचे की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों ऑप्शन चेन के अनुसार तो तीन सौ के नीचे निकलते ही बयालीस हज़ार पे हल्का सा सपोर्ट है, तो यहाँ तक हमको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बाकी इतना कुछ है नहीं ऑप्शन चेन में, अगर कुछ हुआ तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट करने की कोशिश करूंगा। तो कैसी लगी दोस्तों वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करें ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।